J'espère que vous allez bien. Les jours de la semaine या days of the week, आपने टाइटल बिल्कुल सही पढ़ा है। आज मैं आपको हफ्ते के जो दिन होते हैं उनको फ्रेंच में कैसे कहना है ये बताऊंगी। Les jours, jour मतलब दिन, semaine पूरी वीक होती है जो हफ्ता होता है, lundi से लेके dimanche तक, semaine उसको कहते हैं। और les jours de la semaine मतलब days of the week. अगर आपको days of the week already पता है, मैं चाहती हूँ कि आप फिर भी ये वीडियो देखें ताकि आपकी प्रोनाउंसिएशन ठीक हो, क्योंकि हो सकता है कि आपको पता हो लेकिन आप कुछ गलतियाँ कर रहे हैं जो मैं इस वीडियो में बताऊंगी। और अगर आपको फ्रेंच में days of the week के नाम नहीं पता तो आपके लिए वीडियो इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आप इससे सीखेंगे और सही तरीके से सीखेंगे। और इस वीडियो के एंड में मैं कुछ नए वोकेबलरी के वर्ड्स बताऊंगी जो आप में से कुछ को पता है लेकिन वो सही तरीके से बोलते नहीं हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपसे कोई पूछे on est quel jour, आज कौन सा दिन है, on est quel jour। On est, ओ मतलब हमारी बात हो रही है, quel jour आज हमारा कौन सा दिन चल रहा है, आज कौन सा दिन है, on est quel jour। तो इसका मतलब समझ ले वो आपसे पूछ रहा है कि आज कौन सा day है। और अगर आपको कोई बोले सीधा quel jour, इसका मतलब ये है कि वो पूछ रहा है कि कौन सा दिन। सबसे पहले दिन से शुरुआत करते हैं, जिसको हम इंग्लिश में monday कहते हैं और अपनी लैंग्वेज में सोमवार कहते हैं। उसको फ्रेंच में कैसे कहते हैं? Lundi, lundi, lun, la, ji, lundi, lundi की तरह बोलते हैं, lundi। सेकंड day जो है हफ्ते का, जो वीक का होता है, उसको हम अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं मंगलवार, tuesday, और उसको फ्रेंच में कैसे बोलते हैं? mardi। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आप में से कोई भी कोशिश करें mardi मत बोलें। mardi ठीक है, मैं समझ गई हूँ, सामने वाला भी समझ जाएगा जो आपने बोला है, लेकिन आर को इतना भी प्रोनाउंस ना करें, आर को ह की तरह बोलने की कोशिश करें, mardi बोलें, mardi ना बोलें। mardi मतलब ठीक है आपकी फ्रेंच इतनी अच्छी नहीं है, आपके पास एक्सेंट है, फिर भी अगर आप mardi बोलेंगे, र नहीं सुनाई देगा, mardi, तो आपका एक्सेंट और अच्छा हो जाएगा, mardi। तीसरा वर्ड है जिसको हम बुधवार भी कहते हैं, wednesday भी कहते हैं, उसको मैंने बहुत बार सुना है, सब कैसे बोलते हैं, कुछ सही बोलते हैं, कुछ बिल्कुल गलत बोलते हैं। मैंने बहुत बार सुना है और आपने भी सुना होगा, mercredi। mercredi बहुत बार सुना है मैंने, इसको mercredi नहीं बोलते, mercredi। तीन तरीके से इसको तोड़ के बोलें, mercredi, mercredi, mercredi। Mercredi मत बोलें। चौथा वर्ड जो है वो है वीरवार, जिसको हम thursday भी कहते हैं या जुम्मेरात भी कहा जाता है। उसको फ्रेंच में कहते हैं jeudi, jeudi। मैंने बहुत बार सुना है, काफ़ी लोग बोलते हैं जूदी। जूदी नहीं बोलते, जू नहीं सुनाई देना चाहिए। ये सर की कोई जू नहीं है, ये je है। जूदी नहीं बोलना, jeudi बोलना है। मैं चाहती हूँ अगर आप जू बोलते हैं तो जूदी बोलना बंद कर दे, उसकी जगह पे je जी, je जी। उससे अगला जो है friday, जिसको हम शुक्रवार भी कहते हैं या जुम्मा भी कहते हैं, उसको फ्रेंच में कहेंगे vendredi, vendredi। मैंने बहुत बार सुना है vendredi, vendredi, द्रदी, ये बहुत मुझे सुनाई देता है। आप गलत नहीं बोल रहे, लेकिन अगर अच्छे तरीके से अच्छी प्रोनाउंसिएशन करनी है तो द्र नहीं सुनना चाहिए, vendredi नहीं होना चाहिए, vendredi, vendredi, vendredi। Practice करें, प्रैक्टिस करके हो जाएगा। शुरुआत में आपको डिफ़िकल्ट लगेगा, लेकिन प्रैक्टिस करके हो जाएगा। vendredi, vendredi। उससे अगला है saturday, जिसको हम शनिवार या हफ्ता भी कहते हैं, उसको फ्रेंच में कहेंगे samedi, samedi। ये तो सबसे इजी है, samedi, samedi। उसके बाद आता है sunday, जिसको एतवार कहते हैं या इतवार, और उसको फ्रेंच में कैसे कहेंगे? Dimanche, dimanche, dimanche। ये भी इतना मुश्किल नहीं है, ये भी सब सही तरीके से बोलते हैं। तो एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करवाती हूँ। Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche। एक बार आपने days of the week सीख लिए, कुछ वोकेबलरी के वर्ड्स हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, जिनमें, जिनके बारे में आपको पता नहीं है या आप गलत बोलते हैं। अगर आज की बात हो रही है, आज को हम aujourd'hui कहेंगे।
आज को हम aujourd'hui कहेंगे। अगर कल जो निकल चुका है, कल की बात हो रही है तो उसको बोलेंगे hier, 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 hier। अगर कल नहीं, कल से पहले वाला दिन है, कल की बात नहीं हो रही, उससे एक दिन पहले की बात हो रही है, तो होगा कल से पहले, donc avant-hier। Avant hier, इसको एक साथ पढ़ा जाएगा तो बन जाएगा avant-hier। अगर तो जो कल अभी आया नहीं है, जो आने वाला कल है, उसकी बात हो रही है तो हम बोलेंगे demain, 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 demain। और अगर परसों की बात हो रही है, जो कल के बाद आएगा, जो अभी नहीं आया, तो उसको बोलेंगे après demain, après demain। Après का मतलब होता है बाद में और avant का मतलब होता है पहले। Hier, avant-hier, demain, après-demain। मैंने बहुत बार सुना है, अगर आपसे कोई पूछे तुम कब काम पे आते हो और आपने जवाब देना होता है कि मैं हर रोज़ काम पे आता हूँ या मैं हर रोज़ घर का काम करती हूँ, मैं हाउसवाइफ हूँ या कोई भी सिचुएशन है आपकी, सब ज़्यादातर बोलते हैं toutes les jours। Toutes les jours नहीं कहा जाता, tous les jours। मुझे सिर्फ तू सुनाई देना चाहिए, तू, जैसे किसी से बात कर रहे हो तू कह के, tous les jours। तूत मत बोलिएगा। दिन जो है un jour masculin है, इसलिए ये तूत नहीं हो सकता। Toutes les semaines हो सकता है क्योंकि semaine एक फेमिना वर्ड है, लेकिन jour masculin है, तो इसलिए आपको tous les jours ही कहना पड़ेगा। अब आप मैं अब मैं आप सबसे एक सवाल पूछती हूँ, on est quel jour, या मैं आपको बोलती हूँ quel jour, तो आप इस वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा कौन सा jour। On est साथ में दिन का नाम लिख दें, on est lundi, on est mardi। जिस दिन आप ये वीडियो देखेंगे उस दिन आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा on est quel jour। मेरे सवाल का जवाब, आपका जवाब होगा on est, साथ में जो भी दिन हुआ वो आप लिख सकते हैं, तो मुझे पता होगा इस दिन की बात कर रहे हैं आप। आज की वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। I hope इससे आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.